नमस्कार, आप देख रहे हैं मिशन की आवाज़। आज हम हैं गोरखपुर सदर विधानसभा क्षेत्र में और आज हमारे साथ में हैं भीम आर्मी के टाइगर कहे जाने वाले मंजीत सिंह नौटियाल जी। मंजीत सिंह नौटियाल जी आज गोरखपुर में पधारे हैं। क्या लगता है मंजीत जी, आप आज यहाँ पर आए हैं, कैसा माहौल रहेगा?
देखिए, हमारे भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आज़ाद जी जो गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं और गोरखपुर से चुनाव लड़ने का निर्णय इसलिए लिया गया है कि जो गोरखपुर से हमारे प्रदेश के जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं, जिस प्रकार से जनता की जनता का उत्पीड़न हुआ है सरकार में, सत्ता संरक्षण में बेटियों का रेप हुआ है, हत्या हुई है, मजदूर किसानों पर जीप गाड़ियाँ चलाई गई, गोलियाँ चलाई गई और लूटपाट, डकैती और मुस्लिमों का उत्पीड़न, इसलिए तानाशाह राजा के सामने चुनाव लड़ने का निर्णय लिया गया है। और हम ये बताना चाहते हैं कि इस ज़िले से गोरखपुर की जो सदर विधानसभा सीट है, यहाँ से ऐसा कोई वर्ग नहीं है जो चंद्रशेखर आज़ाद जी के साथ में नहीं खड़ा है। हमारे पदाधिकारी प्रदेश के और जिलों के मंडल के तमाम पदाधिकारी आपके सामने बैठे हैं और यहाँ आप ये मानकर चलिए हम भारी बहुमतों से जीतेंगे। हम इतने वोटों से यहाँ से जीतने जा, जा रहे हैं और देश का जो मजदूर किसान, प्रदेश का जो गरीब आवाम है, उसे ये लेगा कि जो बाबा साहब ने जो आइडियोलॉजी जो संविधान में दी है, कुछ लोग कह रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ को हम लोग नहीं भेज पाएंगे, उनके चुनाव को हम नहीं भेज पाएंगे। हम ये कहना चाहते हैं कि हम बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं और बाबा साहब ने कहा था कि रानी के पेट से राजा पैदा नहीं होगा और न नोट से पैदा होगा राजा, राजा वोट से पैदा होगा और उसी आइडियोलॉजी को लेकर हम आए हैं और यहाँ पर भारी समर्थन मिल रहा है और भारी मतों से जीतेंगे।
किन मुद्दों को लेकर लोगों के पास जा रहे हैं वोटों के लिए, किन मुद्दों को लेकर बात कर रहे हैं उनसे?
युवाओं के लिए रोजगार, बेटियों का जितना ये इस प्रदेश के अंदर अपहरण हुआ, हत्या हुई हाथरस कांड में, राम के नाम पर एक बेटी को रात को जलाया गया प्रशासन की मौजूदगी में जबरदस्ती, और बीजेपी के सांसद जेल में मिलने के लिए हत्यारों से जाते हैं। बुलंदशहर में 10 लो, लोगों ने एक बेटी का सब मिलकर रेप किया और सर में गोली मार दी गई और बीजेपी के संरक्षण में उन लोगों की गिरफ्तारी आज तक नहीं हो पाई। ये उन इसी कारण हम लोग इन मुद्दों को लेकर जाएंगे और महिला बहनों का, माताओं का, बुजुर्गों का, नौजवान साथियों का सबका आशीर्वाद मिल रहा है। और ये जो यहाँ पर यूनिवर्सिटी है गोरखपुर यूनिवर्सिटी, वहाँ पे भी पढ़े लिखे शिक्षित वर्ग के लोग ये निर्णय ले चुके हैं कि संविधान हाथ में रखने वाला व्यक्ति जिसका नाम चंद्रशेखर आज़ाद है, वो भारी मतों से यहाँ से जीत के जाएंगे।
मंजीत जी, क्या लग रहा है, क्योंकि सभी जो राष्ट्रीय स्तर के नेता वो यहाँ पे थे, आप बाहर क्यों थे और कहाँ थे?
कौन कौन कहता है हम बाहर थे?
आप? क्योंकि आपको आप आपको हमने देखा नहीं, आप आज ही आए और किसी से बात भी हुई थी, इसलिए हमने सुबह भी पोस्ट डाल दी कि आज गोरखपुर आ रहे हैं।
देखिए देखिए, ऐसा नहीं है, सभी संगठन और पार्टी के लोगों की अलग अलग जिम्मेदारी लगाई गई है। यदि पूरा प्रचार उत्तर प्रदेश में चल रहा है, हम कल बलरामपुर थे और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जैसे कि हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी बैठे हैं, जिम्मेदार लोग बैठे हैं सभी, तो सबकी ड्यूटी अलग अलग लगी। अगर एक ही जगह सब लोग लग जाएंगे तो बाकी जगह, क्योंकि हमें यूपी में फोकस करके रखना है, बहुत सारी सीटें हम पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जीतने के लिए जा रहे हैं और योगी जी को मठ में भेजकर ही दम लेंगे।
अच्छा, और हमारे साथ में जो इस चुनावों को देख रहे हैं यूपी के प्रदेश अध्यक्ष सुनील चित्तौड़ जी। सुनील चित्तौड़ जी, किस तरीके का माहौल दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर पूरे सिस्टम को संभाल रहे हैं, क्या माहौल दिख रहा है?
पिछले पाँच वर्ष में मुख्यमंत्री रहते हुए योगी जी ने प्रत्येक वर्ग के लोगों को, प्रत्येक जाति के लोगों को बेहद तक परेशान किया है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण को लेकर बड़ा घोटाला किया। अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग की बहन बेटियों के साथ बड़ी बड़ी घटनाएँ घटी। रोजगार बच्चों को बिल्कुल नहीं मिल रहा है। मुख्यमंत्री की बरादरी के लोग बड़े पैमाने पर कानून की धज्जियाँ उड़ाते हुए कमज़ोर लोगों को सता रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, दुकानों पर, मकानों पर कब्जे कर रहे हैं। महँगाई चरम सीमा पर पहुँच गई है। जनता पूरी तरीके से त्रस्त है, परेशान है। ऐसी स्थिति में हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, भीम आर्मी के चीफ और इस देश के बहुजन समाज के बहुत ही संघर्षशील उभरते हुए नेता आदरणीय भाई चंद्रशेखर जी ने ये निश्चय लिया कि बहुजन समाज के लोगों का मनोबल बढ़ाने के लिए मैं ऐसे तानाशाह मुख्यमंत्री के खिलाफ चुनाव लड़ूँगा, जिससे इनको भी सबक मिले और बहुजन समाज के युवाओं का मनोबल बढ़े। क्योंकि लोकतंत्र में सबको अधिकार है शासन सत्ता में पहुँचने का। हजारों साल से हमारे लोगों को पढ़ाई से वंचित करके कमज़ोर किया गया, लेकिन आज स्थिति ये है कि हमारा युवा पढ़ लिख कर तैयार हो गया है और ताल ठोक कर शासन प्रशासन में अपनी भागीदारी लेने के लिए दहाड़ रहा है। हम लोगों का ये प्रयास है कि गोरखपुर से हम संदेश दें कि भाई चंद्रशेखर जी ने जो जीत हासिल की है, वो बुलंद हौसले रखते हुए जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनमें भाईचारा पैदा करके जीत हासिल की है। जब हम यहाँ जीत सकते हैं, पूरे देश को जीत सकते हैं। पूरे देश में योगी से बड़ा कोई तानाशाह नहीं है। तो ये संकल्प है, कोशिश है, और यदि प्रशासन ने ईमानदारी से वोटिंग करा दी तो यहाँ के वोटर ने, जो सर्वजन समाज के वोटर हैं, उन्होंने ये निश्चय कर लिया है कि वह सब योगी को हराने के लिए भाई चंद्रशेखर जी को सपोर्ट करेंगे। यहाँ से बड़ी तादाद में उन्हें वोट करेंगे और भाई चंद्रशेखर जी यहाँ से हर हालत में विधायक बनकर यहाँ की जनता की आवाज़ को विधानसभा में बुलंद करेंगे।
एक लास्ट सवाल मंजीत जी से कि मंजीत जी चार बार शायद सांसद रह चुके हैं और अब सीएम रहे हैं, योगी आदित्यनाथ को क्या भीम आर्मी के लोग हरा पाएँगे चंद्रशेखर आज़ाद जी?
क्यों नहीं हरा पाएँगे? आप ये बताइए, क्या वोट से नेता नहीं बनता है? वोट से नेता बनता है ना, तो वोट अगर योगी जी के खिलाफ जाएगा तो निश्चित रूप से हारेंगे, और जनता उनके खिलाफ जाएगी तो हारेंगे बिल्कुल। अगर आप ही लोग ये चाहते हैं कि धन और बल के दम पर नेता बने तो फिर जनता को न्याय नहीं मिलेगा, फिर संविधान सुरक्षित नहीं रहेगा। अगर आप ही ये कहेंगे, मैं कहता हूँ कि लोकतंत्र के चौथे स्तर में आप लोग आते हैं और आप इस बात को रखिए कि
नहीं, लो, लोग कहते हैं कि ये योगी का गढ़ है, क्योंकि तीन चार बार वो सांसद रहे हैं और फिर सीएम भी रहे हैं, तो किस प्रकार से उनको हरा पाएँगे?
कौन, मैं कहना, मैं आपसे ही पूछना चाहता हूँ, कौन कहता है कि योगी जी गढ़ है? योगी जी तो ऋषिकेश में रहते थे, उनका तो मठ है वहाँ पर।
नहीं, हम तो कहते हैं कि लोकतंत्र गढ़ किसी का नहीं होता है लोकतंत्र में, लेकिन लोग कहते हैं उसके अनुसार हम आपसे पूछ रहे हैं।
बिल्कुल। आपको मैं वही कह रहा हूँ, योगी जी गोरखपुर के रहने वाले नहीं हैं, वो उनका जन्म यहाँ नहीं हुआ है, बल्कि हमारा जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ है। हमें अधिकार है कहीं से भी चुनाव लड़ने का, और जनता हमें प्यार भी करती है और जनता मदद करने के लिए तैयार है। योगी जी तो मठ, योगी जी का मठ तो ऋषिकेश में है, वो वहाँ से यहाँ आए हैं। अगर उनकी राजनीति अगर सफल होनी होती तो वो ऋषिकेश से चुनाव लड़ते। हम उत्तर प्रदेश के ऐसे चंद्रशेखर आज़ाद जी उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ रहे हैं।
है और हमारे साथ में साहब सिंह अहिरिया जी जो कि प्रदेश सचिव हैं राजस्थान के, राजस्थान से ये आए। क्या लगता है आप लगातार ग्राउंड पर जा रहे हैं और आप उसको संभाल रहे हो, कैसा माहौल दिख रहा है?
लग तो ऐसा रहा है और बिल्कुल जनता मानस बना चुकी है, क्योंकि भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो सीटें जीती जिला परिषद की, पहले भी हम जीत हासिल कर चुके हैं। और तीन दिन से हम देख रहे हैं गांव-गांव पाँव-पाँव जा रहे हैं, हम कॉलोनियों में जा रहे हैं, तो वहाँ लोगों ने मानस बना लिया है और लोगों का एक ही कहना है कि अब हमको वोट डालने की सही जगह मिल चुकी है। और यहाँ चंद्रशेखर भाई चुनाव विकास के लिए, शिक्षा के लिए और जनता को आज़ाद कराने के लिए लड़ रहे हैं और चंद्रशेखर भाई चुनाव नहीं लड़ रहे। मैं तो ये मानता हूँ S C S T O B C minority Bahujan Samaj पचासी परसेंट बहुजन समाज लड़, चुनाव लड़ रहा है और पिचासी बहुजन समाज को कोई हरा नहीं सकता और चंद्रशेखर भाई सौ परसेंट जीतेंगे।
और हमारे साथ में राष्ट्रीय कोर कमेटी के सदस्य राजकुमार गौतम जी। जी राजकुमार गौतम जी, हाँ, जो सवाल था कि योगी को किस प्रकार से हराएँगे?
योगी को जिस प्रकार से राजनारायण जी ने इंदिरा जी को हराया था, India is Indira, Indira is India कहा जाता था, उसी प्रकार से चंद्रशेखर भाई बहुत भारी बहुमत से जीतेंगे और जनता का बहुत समर्थन मिल रहा है। हर समाज का वर्ग यही चाहता है कि बदलाव चाह रहा है और युवा नेता है और जज्बा है, जान हथेली हथेली लेके चलते हैं, जनता के लिए राजका लगी उन पर। ऐसे उन्होंने क्या गुनाह कर दिया तो जरा जेल में डाल दिया गया। जामा मस्जिद पर गए, क्या गुनाह किया था उन्होंने, जेल में डाल दिया गया। और भाई को महिला का भी बहुत समर्थन मिल रहा। महिला तो हर व्यक्ति, हम उनसे खुद पूछते हैं कि भाई चंद्रशेखर आज़ाद को आप जानते क्या? हाँ, हम उनको फॉलो करते हैं। बहुत भारी बहुमत से गोरखपुर में जो मठ है ना, ये मठ भी छोड़ करके वापस उत्तरांचल चले जाएंगे इस चुनाव के बाद में, और इतिहास रचा जाएगा आज़ाद समाज पार्टी का, चंद्रशेखर जी का। और
और कुछ कहना चाहेंगे सर?
हाँ, बिल्कुल कहना चाहेंगे। देखिए, हमारे जो कार्यकर्ता हैं बहुत ही मेहनती हैं, लगनशील हैं, अनुशासित हैं और प्रत्येक घर में ऐसा कोई दरवाज़ा नहीं है जहां पर मिल के नहीं आ रहे हैं। और जनता जो है ना, ब्राह्मण वर्ग का भी वोट मिल रहा है हमको, उन्होंने खुद कहा है कि चंद्रशेखर भाई हैं, हमारे लिए काम कर रहे हैं, जहाँ कोई भी उत्पीड़न होता किसी समाज से वो तुरंत पहुँचते हैं, वो किसी भेदभाव नहीं देखते। जिस प्रकार से बाबा साहब ने संविधान लिखते हुए लिखा था कि समानता का अधिकार सबको दिया था, उसी प्रकार चंद्रशेखर भाई मानवर साहब के बाद अगर कोई नेता है बहुजन समाज का तो चंद्रशेखर आज़ाद है। ये जनता समझ चुकी है गोरखपुर की।
जी, हम भी लगातार आपको दिखा रहे हैं क्योंकि जो दलित बस्ती हैं उनमें लगातार जो गंदगी फैली हुई है उसको लेकर भी जो लोग हैं वो लगातार बदलाव चाहते हैं। देखते रहिए Mission Ki Awaaz साथ में भूपेंद्र सिंह सोनवाल। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।